महिला आरक्षण बिल पास होने के बाद कई महिला नेता बेहद खुश नजर आई हैं। उन्होंने बिल पास होने पर अपनी प्रतिक्रिया जाहिर की। महिला आरक्षण बिल पास होने पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का आभार जताया। इस दौरान केंद्रीय मंत्री स्मृति इरानी ने इस दिन को ऐतिहासिक दिन बताया।
lok sabha में आज उस स्वप्न को प्रधानमंत्री मोदी ने साकार किया है। संकल्प से सिद्धि की ओर lok sabha में बिल का पारित होना पहला कदम है।
सोनिया गांधी जी ने समर्थन दिया, उन्होंने कहा ये सपना हमारा था, हमने ये बिल लाया था। तो मुझे उनसे भी एक प्रश्न पूछना है कि 27 सालों में अगर ये आपकी इच्छा थी, आपका सपना था, तो 27 वर्षों में आप ये पूर्ण क्यों नहीं कर सके? मोदी जी की सरकार को सिर्फ 9 वर्ष हुए, 9 वर्ष में उन्होंने महिला के लिए, अधिकारों के लिए ये बिल भी लाया, पेश भी किया और हम महिलाओं को, ये देश की महिलाओं को इतना कॉन्फिडेंट भी है कि आज वो बिल पास भी होगा और पूरी देश की जनता और महिला जितनी है वो ये आवाज़ सुन रही है कि मोदी जी ने सिर्फ मतदान का इस्तेमाल महिलाओं का नहीं किया, महिलाओं को अधिकार देने का काम ये पार्लियामेंट में किया।
हमारे सारे बहनों को बधाई देती हूँ। अब हम अच्छे से भागीदारी दे सकते हैं। एक इंश्योर्ड एश्योर्ड 33% महिलाओं के लिए रिजर्व किया गया है।
अजरबैजान और अर्मेनिया में छिड़ी जंग के बीच अर्मेनिया में अमेरिका की फौज ने अभ्यास खत्म किया। इस अभ्यास को नागोर्नो कराबाख पर छिड़ी नई जंग के बीच नए समीकरण गढ़ने वाला माना जा रहा है, क्योंकि अर्मेनिया की सीमा में खत्म हुए इस अभ्यास के जरिए अर्मेनिया और अमेरिका के बीच नजदीकी बढ़ने की खबर है, जबकि अर्मेनिया अब तक रूस का पक्का दोस्त रहा है। 2020 में जब आखिरी बार अर्मेनिया और अजरबैजान के बीच जंग हुई थी, उस वक्त भी रूस ने अर्मेनिया की मदद की थी, लेकिन पिछले कई महीनों से अर्मेनिया और रूस के बीच तल्खी बढ़ने की खबर है। अर्मेनिया का आरोप है कि रूस जानबूझकर केवल जंग टालने और मामले को लटकाने में लगा है, इसीलिए माना जा रहा है कि अमेरिका की कोशिश अर्मेनिया से नजदीकी बढ़ाने की है। अगर अर्मेनिया और अमेरिका के बीच दोस्ती हो गई तो नागोर्नो कराबाख की लड़ाई में रूस की भूमिका लगभग खत्म हो सकती है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के व्हाट्सएप चैनल से एक ही दिन में 10 लाख से ज्यादा फॉलोअर्स जुड़ गए। एक रोज पहले ही प्रधानमंत्री व्हाट्सएप के इस नए फीचर व्हाट्सएप चैनल से जुड़े और उनके व्हाट्सएप चैनल से जुड़ते ही उनके फॉलोअर्स की संख्या तेजी से बढ़ने लगी और 24 घंटे में ही यह आंकड़ा 10 लाख को भी पार कर गया। व्हाट्सएप चैनल से जुड़ने के बाद पहले मैसेज में प्रधानमंत्री ने इसे रोमांचक अनुभव बताया। सूत्रों के हवाले से खबर है कि G20 की बैठक के दौरान दिल्ली में तैनात सुरक्षा बल के जवानों के साथ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शुक्रवार को डिनर करेंगे। दिल्ली में 9 और 10 सितंबर को G20 की बैठक हुई थी और इस दौरान बढ़िया काम करने वाले सुरक्षा बल के जवानों से प्रधानमंत्री शुक्रवार को मुलाकात करेंगे। सूत्रों के मुताबिक इस कार्यक्रम का आयोजन भारत मंडपम में किया जाएगा।
और इस बीच मुंबई में मौजूद रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन मुकेश अंबानी के घर एंटीलिया में गणेश उत्सव की धूम देखने को मिली। वहां पर एंटीलिया के राजा के दर्शन के लिए फिल्म और राजनीति जगत की कई हस्तियां पहुंची। इस दौरान रिलायंस इंडस्ट्रीज के चेयरमैन मुकेश अंबानी समेत पूरे अंबानी परिवार ने एंटीलिया में विराजे भगवान गणपति की पूजा की।